नमस्कार दर्शकों श्री शिवाय नमस्तु ब्यम यहाँ उपाय पूजने श्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा द्वारा बताया गया है और यहाँ उपाय आपको सोमवार की अश्टमी के दिन करना है सोमवार की अश्टमी 27 दिसंबर को पड़ रहे है इसके बाद आप हुआ जरूर कीजिए का आईए जानते हैं क्या है यह उपायए आपको इसके लिए 31 चावल के दाने ले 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 921 मूंग के दाने ले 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 और 31 बेलपत्र ले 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 तीनों चीज़ें बिना टूट्टी फुटी कटी constituency होने चाहिए यानिसे चावल होने चाहिए सेगे मूंग होने चाहिए खड़े मूंग और 31 बेल पत्र कहीं से भी कटा फटा ना हो इस बात का ध्यान रखें और उसमें डंडी हो तो डंडी में गांठ नहीं होना चाहिए इस बात का भी विशेश ध्यान रखें अब आपको क्या करना है 31 जो हमने चा प्रफुणों को आपको नंदी के जो पैर उचा रहता है उस पैर के पास रख देने हैं इसके बाद जो 31 बेल पत्र लिये हैं उन्हें आपको शिवलिंग पर अशोक सुंदरी के इस्थान पर रखना है अशोक सुंदरी शिव जी की सबसे छोती पुत्री है उन बेल पत्रियो पर आप पीला और लाल जंदन लगा लें उस पर आपको अशोक सुंदरी का इस्थान जो की जलाधारी होती है जहां से पानी नीचे की और गिरता है वहीं पर आपको समर्पित कर देना है आपके मन की जो भी कामना है बोलते हुए आप उन बेल पत्रियों को समर्पित करें आपके जो भी कारे छूट गए हैं आपके नहीं हो पा रहे हैं आपकी मन की जो भी कामना है जिस भी कारे के लिए आप परेशान चल रहे हैं उन कार्यों को पूरा करने के लिए आप सोमवार की अश्थिमी को यहां उपाय अवश्य करें आपकी मन की कामना को बोलते हुए इस उपाय को करना है, सुभा के समय यह उपाय करें, या फिर प्रदोश काल के समय करें, आप सोंबार की अश्टमी के दिन इस उपाय को जरूर कर लें, और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िएगा, अधिक से अधिक इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में स्रीशिवाई, नमस्तु भ्यम